तिल और मूंगफली के बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू एकदम परफेक्ट माप के साथ और बहुत ही आसानी से बन जाएँगे। ये देखिए, अंदर से भी एकदम सॉफ्ट हैं और ये बनकर भी बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। बनाना शुरू कर लेते हैं। लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए तिल, मूंगफली और बूरा। सबसे पहले हम तिल को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम रखनी है, फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। अगर तेज़ फ्लेम पर आप तिल को भूनेंगे तो तिल के अंदर कड़वाहट आ जाएगी। बराबर चलाते हुए हम तिल को भून लेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगता है तिल को भूनने में, तीन चार मिनट के अंदर ही तिल भूनकर तैयार हो जाते हैं। गैस की फ्लेम को आपको लो रखना है और बराबर चलाते हुए तिल को भून लेना है। तिल भुन गए हैं, गैस को हम बंद कर देंगे और चाहे तो दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, नहीं तो गर्म बर्तन में भी तिल सिकते रहते हैं। ये ड्राई रोस्ट मूंगफली ली है एक कप। इन्हें भी मैंने एक पैन में ड्राई रोस्ट किया है और इनका छिलका उतार लिया है। अब हम इन्हें पीस लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक हमें नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा रखना है और बहुत मोटा भी नहीं पीसना है। ये देखिए कुछ इस तरह का पाउडर मूंगफली का हमें बना लेना है। हल्का सा दरदरा है, ना तो बहुत ज़्यादा बारीक है और ना ही मोटा। तिल को ठंडा कर लिया है और ठंडा करने के बाद तिल को भी हम पीस लेंगे। तिल बहुत ही जल्दी पिस जाते हैं, बस तीन चार सेकंड के अंदर ही तिल पिस जाते हैं। ये देखिए तिल का भी इस तरह दरदरा पाउडर हमें बना लेना है। अब हम तिल और मूंगफली के पाउडर को एक साइड में निकाल लेंगे और एक पैन ले लेंगे, उसमें आधा कप घी डालेंगे और गैस को जला लेंगे। आधा कप घी इन लड्डू को बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। घी गर्म होने के बाद तिल और मूंगफली का पाउडर हम पैन के अंदर डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम लो ही रखेंगे। हमें इन्हें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस जैसे ही हल्का सा भुनना शुरू हो जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि तिल और मूंगफली पहले से ही भुनी हुई हैं। ये देखिए हल्का सा साइड में से भुनना शुरू हो गया है। गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाए, पूरी तरह से ठंडा ना हो, हल्का सा गर्म हो, तब हम इसके अंदर बूरा ऐड करेंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा गर्म बैटर में आप बूरा ना मिलाएँ, नहीं तो बूरा मेल्ट हो जाती है और फिर लड्डू अच्छे से नहीं बन पाते हैं। एक बार आप इस तरह से बांध के देख लीजिए, लड्डू अच्छे से बन रहे हैं। अगर आपके लड्डू नहीं बन पा रहे हैं तो एक दो चम्मच घी गर्म करके और आप डाल लीजिए। दूध या मलाई मत डालिए, उससे लड्डू जल्दी ख़राब हो जाते हैं। यहाँ एकदम परफेक्ट लड्डू का मिक्सचर बना है। अब आप अपनी पसंद से छोटे या बड़े लड्डू बना लीजिए। ये माप के लिए मैंने एक चम्मच ली है, जिससे कि एक ही माप के लड्डू बनकर तैयार हों। देखिए, सभी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं और बहुत ही टेस्टी लड्डू बने हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.